हम इसको ग्राफिकली समझेंगे let's say कि मैं आपके पास इस सरहाद से एक ग्राफ रॉक कर रहा हूँ ओके और होरिजॉंटल लाइन के उपर मैं नैशनल नंबर्स पुट कर रहा हूँ और वर्टेकल लाइन के उपर आपके पास सीक्वेंस ए एन है कुछ वैल्यूस पूट कर लेते हैं कि एन की वैल्यू 1,2,3,4,5 एन सो ओन इंफिनिटी तक ही नंबर्स बढ़ते जा रहे हैं अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर सीक्वेंस को प्लॉट कर रहा हूँ मौझूद है ओके एन चब मैंने 2 पूट किया तो मुझे मिला 1 upon 2 let's say 1 upon 2 आपके पास यहां मौझूद है so this is 1 upon 2 फिर चब मैंने 3 पूट किया तो 1 upon 3 let's say 1 upon 3 सीक्वेंस कहीं यहां है 4 पूट किया तो आपके पास let's say एन की वैल्यू 1 upon 4 यहां मौझूद है this is let's say 1 upon 3 this is let's say 1 upon 4 और 5 पे आपको let's suppose 1 upon 5 मिला अगर हम इसको बढ़ाते जाएं ठीके यानि मैं नमबर्स यहां पे बढ़ाता जा रहा हूं through infinity यानि infinite numbers तक लेके जा रहा हूं और हमें numbers की property पता है कि number infinites होते हैं आप कितना भी बड़े से बड़ा number बोलेंगे उससे भी बड़ा एक number मौझूद है just हमने क्या करना है उस number में plus one add कर देंगे तो उससे भी बड़ा number हमें मिल जाएगा तो numbers कभी ना खतम होने वाला सिलसला है और अभी अगर मैं इसी sequence को infinitely approach करूँ और ग्राफिक के लिए अगर मैं इसको समझना चाहूँ तो one upon six पे sequence आपको कहीं यहां मिलेगी one upon seven पे definitely नीचे one upon eight पे और नीचे इसका मदलब जब यह infinitely आगे बढ़ेगी तो यह कहां approach कर रही है this is approaching towards zero okay I repeat कि जब यह sequence आप यहां पे n की value infinitely put करते जाएंगे तो आपको जो corresponding sequence मिलेगी वो कहां approach करेगी zero की तरफ approach करेगी लेकिन कभी zero तक पहुचेगी नहीं this is the definition of a limit so limit का मदलब यह होता है कि अगर आप यह कह रही है कि कोई भी sequence zero की तरफ approach कर रही है because we use the word approach और limit के लिए हम किस तरह से tends to zero so यह जो arrow है इसका मतलब है या तो आप इसको कह सकते हैं tends to या आप इसको कह सकते हैं approaches to ओके आप इसको गोर से समझेगा because यह बहुत technical term है और यहाँ पे इसका मतलब यह है कि limit tends to zero का मतलब यह है कि sequence zero की तरफ approach कर रही है लेकिन कभी zero तक पहुँचेगी नहीं और आप यहाँ पे इसको practically बता भी सकते हैं let's say इसी sequence को जब हम आगे बढ़ाएं तो एक point के अंदर आपके पास number आजाए one upon ten की power let's say hundred okay तो अगर आप इसको decimal में change करेंगे तो आपके पास zero point zero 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 करके कुछ numbers आएंगे इसका मतलब के वो आहिस्ता आहिस्ता कहां approach कर रही है zero की तरफ लेकिन कभी भी zero तक पहुँचेंगे नहीं तो यही मतलब होता है हमारे पास limit का ओके और इसको हम represent करते हैं कुछ इस तरह से के limit approaches to zero या limit tends to zero ओके और बस एक आखरी बात to an example मैं इसको summarize करना चाहूंगा कि normally जब हम limits practically समझा रहे होते हैं तो हम एक example के सुरू समझा सकते हैं let's say कि हम मैं जो है अगर मैं अपनी example लो मैं room के एक corner के ओपर खड़ावा हूँ let's say यह आपके पास एक room है और मैं कहीं यहाँ पे मौझूद हूँ at one end of the room और अब मुझे क्या करना है मुझे इस room के दूसरे end तक पहुचना है ठीके और मैं condition यह कर रहा हूँ कि let's say कि अभी मुझ्ट में और इस दिवार में जो distance है वो let's suppose 10 meter है ओके और condition यह है कि मैं कितना distance cover करूँगा मैं हर दफ़ा जो total distance है मैं उसका half distance cover करूँगा इसका मनलब यह है कि अगर 10 meter के distance है तो पहले मुझे move करना होगा 5 meter let's say 5 meter कहीं यहाँ मौझूद है तो मैं इस point के उपर आ गया अब जो remaining distance है वो 5 meter रह गया अब मैं क्या करूँगा कि जो remaining distance है उसका मैं half distance travel करूँगा it means 2.5 centimeter तो let's say मैं यहाँ पर पहुँच गया अब जो remaining distance है वो 2.5 meter आ गया तो मैं उसका और मजीद half travel करूँगा so 2.5 meter का half क्या होगा 1.25 meter let's say कि मैं यहाँ पहुँच गया और हर दफ़ा मैं क्या कर रहा हूँ कि जो remaining distance है मैं उसका half distance travel करूँगा इसका मतलब यह है कि मैं आहिस्ता आहिस्ता कहां बढ़ रहा हूँ मैं उस दिवार की तरफ बढ़ रहा हूँ लेकिन मैं कभी भी उस दिवार तक पहुँचूँगा नहीं क्यों क्योंकि हर दफ़ा जो remaining distance मुझ में और दिवार में बाकी रह जाएगा मैं उसका half of distance travel कर रहा हूँ ओके so are you getting the point so यह एक practical example है हो सकता है कि अगर आप इसको visualize करें तो आप यह कहेंगे कि एक point के आगे हम दिवार के आगे खड़ो जाएंगे और distance हमारा ना होने के बराबर है हम तो को कैसे बढ़ें so यही बात होती है limit की कि limit का मतलब यह है कि आप उस point तक पहुँच रहे हैं या approach कर रहे हैं लेकिन कभी भी वहां तक पहुँचेंगे नहीं okay so this is the concept of limits and the concept of sequence sequence एक easy concept है समझने के लिए but limits थोड़ा सा technical terms है कि जिसको आप कोशिश करें समझने की तो चलें अब हम अपनी exercise equations को start करेंगे और देखते हैं कि किस तरीके से हम से limits और sequence related questions पूछे गए हैं और कैसे हम उनको solve करेंगे